नमस्कार दोस्तों, tricky gruamitgupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, कथन और निष्कर्ष के प्रश्नों को सॉल्व करने में अधिकांश प्रतियोगी छात्र कठिनाई का अनुभव करते हैं और 40% मामलों में उनके प्रश्न के उत्तर गलत आ जाते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि आप कथन को ध्यान से नहीं पढ़ते और दूसरा कारण यह है कि कथन का निष्कर्ष आप अपने दिमाग से निकालते हैं, न कि कथन से। यानी कि कथन को कम से कम दो बार बहुत ही ध्यान के साथ पढ़ना चाहिए, या परीक्षा में जल्दीबाजी है तो एक बार ही पढ़िए, लेकिन बहुत ही ध्यान से पढ़िए। उसके बाद, बाद जो निष्कर्ष दिया रहता है उसमें आप चेक करिए कि पहला निष्कर्ष कथन से निकल सकता है या दूसरा निष्कर्ष कथन से निकाला जा सकता है, या दोनों में से कोई कथन निष्कर्ष नहीं निकल सकता है, या दोनों ही कथ-, निष्कर्ष कथन से निकाला जाएगा। इसमें बात आप ये ध्यान दीजिएगा कि कथन से ही आपको निष्कर्ष को निचोड़ना है, न कि अपने कॉमन सेंस से या अपने दिमाग से आपको निष्कर्ष को नहीं जोड़ना है। कथन से अगर निष्कर्ष निकलता है तो सही है, अगर नहीं निकलता है तो गलत है। आप किसी भी कीमत पर निष्कर्ष को अपने दिमाग से मत निकालिएगा। अगर कथन में समाहित है निष्कर्ष तो सही, नहीं समाहित है तो निष्कर्ष गलत होगा। आइए हम पहला प्रश्न देखते हैं। कथन है, लोकतंत्र में, लोकतंत्र में बहुमत का शासन होता है। लोकतंत्र यानी जनता का तंत्र, यानी जनता की सरकार या जनता का, जनता वाली व्यवस्था। लोकतंत्र में बहुमत का शासन होता है। तो सिर्फ इतने ही कथन से ही आपको निष्कर्ष निकालना है और किसी अन्यत्र बात को आपको दिमाग में नहीं सोचना है। तो पहला निष्कर्ष लिख रहा है, लोकतंत्र में उम्मीदवार बहुमत से चुने जाते हैं, यानी यही कारण है कि लोकतंत्र में बहुमत का शासन होता है। ये बात क्यों सही है? क्योंकि सही बात है कि लोकतंत्र में उम्मीदवार बहुमत से चुने जाते हैं। अब दूसरा निष्कर्ष दे रहा है, लोकतंत्र में कानून में संशोधन संसद में बहुमत द्वारा किया जाता है। तो ये भी एक कारण है कि कानून में संशोधन करना है संसद में तो बहुमत द्वारा ही किया जाता है, इसीलिए कहा जा सकता है कि लोकतंत्र में बहुमत का शासन होता है। यानी दोनों ही निष्कर्ष इसमें सही है, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है तीन, यानी कि एक और दो दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं। अगर किसी प्रश्न में आपको दिक्कत होगा, डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अब अगला प्रश्न देखते हैं। घर पर, घर पर उगाई जाने वाली फल और सब्जियां आयातित फल और सब्जियों का उपभोग करने की तुलना में स्वास्थ्य के लिए अच्छी हैं। यानी कहना चाह रहा है कि घर में जो उगाई गई फल और सब्जियां होती हैं वो बहुत ही अच्छी होती हैं अपेक्षाकृत विदेशों से या किसी अन्य जगह से आयातित जो फल और सब्जियां होती हैं उनके। क्या कारण है? तो लिखा है कि जिनका रख रखाव कृत्रिम यानी कि बनावटी परिस्थितियों का उपयोग करके फ्रेश दिखाने के लिए किया जाता है। यानी कहना चाह रहा है कि घर में उगाई गई फल और सब्जियाँ अच्छी होती हैं तुलना में बाहर से मंगाई गई सब्जियों के। क्यों? क्योंकि इनका रख रखाव कृत्रिम परिस्थितियों का उपयोग करके इन्हें फ्रेश दिखाया जाता है, यानी कुछ केमिकल का छिड़काव करके या किसी कृत्रिम तरीके से इन्हें फ्रेश दिखाया जाता है, नेचुरल तरीके से नहीं। ये इसका सार तत्व है। तो इसी से हमें निष्कर्ष निकालना है। तो पहला निष्कर्ष बोल रहा है कि आयातित सब्जियाँ कृत्रिम स्थितियों के तहत बनाई रखी जाती हैं, तो सही बात है, यही बात इसमें दूसरी नीचे वाली लाइन में कह रहा है, और यही बात यहाँ पे निष्कर्ष में है कि आयातित सब्जियाँ कृत्रिम बनावटी स्थितियों के तहत बनाए रखी जाती हैं, जिसके चलते हुए फ्रेश दिखाई देती हैं। तो ये निष्कर्ष बिल्कुल सही है। अब दूसरा निष्कर्ष कर रहा है कि घर पर उगाई गई फल और सब्जियाँ आम तौर पर ताज़ी होती हैं। तो यही बात यहाँ पे कहा भी जा रहा है कि घर पे उगाई गई फल और सब्जियाँ आयातित फल और सब्जियों की तुलना में उपभोग के लिए अच्छी होती है, यानी कि ताज़ी होती है। दूसरा निष्कर्ष भी आसानी से इसके साथ जुड़ जाएगा, यानी दोनों निष्कर्ष सही है, यानी हम हमारा आंसर हो जाएगा इसमें तीन, दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। काफी समय से यह देखा जा रहा है कि स्कूल जाने वाले बच्चों में टेलीविज़न के उत्सुक एवं अधिक नियमित दर्शक बनते जा रहे हैं और इसके परिणाम स्वरूप समाचार पत्रों के पाठकों की संख्या में गिरावट आई है। यानी इसका सारभूत तत्व, इसका निचोड़ यह है कि स्कूल जाने वाले बच्चे टेलीविज़न ज़्यादा देख रहे हैं और समाचार पत्रों के पाठकों की संख्या में गिरावट आई है, यानी टेलीविज़न की देखने वाले के लोगों की संख्या बढ़ी और समाचार पत्र पढ़ने वाले की संख्या घटी है। इसका यह निचोड़ है। अब निचोड़ को आप दिमाग में रख के निष्कर्ष पे, निष्कर्ष को देखते हैं हम अगर, तो निष्कर्ष में लिखा है समाचार पत्रों समाचार पत्रों के पाठकों की संख्या बढ़ाने का तरीका खोजा जाना चाहिए, एक बात लिखा हुआ है। लेकिन ये बात कथन में ये नहीं बताया जा रहा है कि आप, बस ये बताया जा रहा है कि घट रही है संख्या समाचार पत्र पढ़ने वालों की। अब इसको बढ़ाने की संख्या खोजा जाना है या नहीं खोजा जाना है ये हमें नहीं पता है। और ये बात कोई आम आदमी कह रहा है इस बात को, या कोई बहुत बड़ा विद्वान कर रहा है, या कोई संस्था कर रही है, ये हम नहीं जानते। इसलिए इसका तरीका खोजा जाना चाहिए या नहीं खोजा जाना, इस पर कोई डिस्कशन ऊपर नहीं कहा किया गया है, तो इसलिए ये वाला निष्कर्ष गलत होगा क्योंकि जुड़ाव नहीं पैदा होता है। अब दूसरा निष्कर्ष कर रहा है समाचार पत्रों के पाठकों की संख्या टेलीविज़न के प्रभाव का अध्ययन करने के लिए विशेषज्ञों की टीम अन्य देशों में भेजा जाना चाहिए। हो सकता है भेजा जाना चाहिए, लेकिन ये वाली जो भी बात है, दूसरी वाला निष्कर्ष भी है, ये भी इस कथन से नहीं पता चलता है कि भेजा जाना चाहिए या बिना भेजने से कोई लाभ नहीं होगा।
या भेजने से लाभ होगा। यानी ये सब बातें इसमें कुल मिला के कथन में जुड़ गई है, यानी दोनों में से कोई निष्कर्ष इसमें सम्मिलित नहीं है, इसलिए हम कह सकते हैं कि इसमें हमारा आंसर हो जाएगा चार। न तो निष्कर्ष एक और न ही निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। आंसर देखिएगा। अगला प्रश्न, ये सब जितने प्रश्न है railway group d अभी हाल ही में जो परीक्षा हुई है 2018 में, उसमें अलग अलग मीटिंगों में पूछी गई हैं, प्रश्न ये पूछे गए हैं। और देखा जा रहा है कि कथन और निष्कर्ष से हर मीटिंग में एक कम से कम या दो भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और कथन निष्कर्ष का मैंने ये वीडियो बनाया, लेकिन कथन निष्कर्ष इसी टाइप के जो कथन और कौन सा निष्कर्ष अनुसरण कर रहा है या अन्य तरीके के जो प्रश्न होते हैं वो भी अभी पूछे जा रहे हैं, तो उसका भी मैं वीडियो आगे चल के बनाऊंगा। अभी कुछ वर्षों के पेपरों का मैंने वीडियो ये कथन निष्कर्ष बनाया है। कुछ और भी प्रश्न पूछे गए 2018 में, मैं उसे, मैं उसे अगले वीडियो में आपके सामने लेकर आऊँगा। कथन कर रहा है कि एक नोटिस, और इस नोटिस पे क्या लिखा हुआ है, तो नोटिस में लिखा है कूड़ा मत फैलाओ, कृपया कूड़ेदान का प्रयोग करें, ये लिखा हुआ है। तो निष्कर्ष एक में लिखा है लोग अक्सर निर्देशों, निर्देशों का पालन नहीं करते। हो सकता है निर्देशों का पालन नहीं करते होंगे, लेकिन ये जो देखिए ऊपर पहले लिखा है, मान लीजिए दिए गए कथन सही है जबकि यह सामान्य ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत हो और निर्णय कीजिए कि उनका कौन सा निष्कर्ष कथन से पूरी तरह अनुसरण करता है। तो लोग अक्सर निर्देशों का पालन नहीं करते, अगर ये बात पता होती तो ये नोटिस बोर्ड पर लिखने की जरूरत ही क्यों होती, लिखा ही नहीं जाता है। तो नोटिस बोर्ड पर लिखा गया है तो यह सोच कर लिखा गया है कि लोग, ज़्यादातर लोग इन निर्देशों का पालन करेंगे, इसीलिए यही सोचकर यह नोटिस बोर्ड पे लिखा हुआ है, इसलिए ये वाला पहला निष्कर्ष गलत हो जाएगा। क्योंकि अगर ये सोचा जाता कि ज़्यादातर लोग निर्देशों का पालन नहीं करते हैं तो ये लिखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। अब दूसरा लिखा है लोग नोटिस पढ़ते हैं और निर्देशों का पालन करते हैं, तो ये बात सही है, यही सोचकर ये निर्देश इसमें लिखा गया है। तो हमारा होगा केवल दो निष्कर्ष अनुसरण करता है। अगला प्रश्न देखिएगा, दिए गए कथन और निष्कर्षों को ध्यान से पढ़ा और यह चुने कि कौन सा निष्कर्ष तर्कसंगत रूप से कथन का पालन करता है। जेड ए से कहता है, क्या कहता है, जब लोग अपराध देखते हैं तो लोग बोलने से डरते हैं। सामान्य सी बात है, ज़्यादातर देखा जा रहा है कि अपराध होता रहता है और लोग देखते हुए भी अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। तो अब निष्कर्ष क्या है, जेड एक पत्रकार है, जेड ए से कह रहा है, इसका मतलब पत्रकार है कि डॉक्टर है कि पुलिस है कि वकील है, क्या है ये हम नहीं कह सकते, इसलिए ये पहला निष्कर्ष तो सीधे सीधे गलत लग रहा है। दूसरा निष्कर्ष कह रहा है ए जेड का मित्र है, जेड ए से कह रहा है, लेकिन इससे ये नहीं पता चला कि वो इसका मित्र है कि मामा है कि चाचा है कि राह चलता कोई व्यक्ति है या उसके मोहल्ले का है, ये नहीं पता चल पा रहा है, इसलिए दोनों ही निष्कर्ष नहीं निकलते, इसलिए हम कह सकते हैं चार हो, सही होगा, न तो एक और न तो निष्कर्ष दो पालन करता है।
आंसर देखिएगा। छठवां प्रश्न है, दिए कथन को निम्नलिखित निष्कर्षों को ध्यान से पढ़े और चुने कि कौन सा निष्कर्ष तार्किक रूप से कथन का पालन करता है। अब इसमें लिखा हुआ, मीना के एक दोस्त ने कहा, मीना के मोबाइल उसकी बहन की मोबाइल की तुलना में अधिक सुविधाएँ हैं। यानी मीना का मोबाइल उसकी बहन के मोबाइल से अच्छा है, ये इस कथन में कहा जाता है, कहा जा रहा है। यानी मीना का मोबाइल जो है वो अच्छा है अपेक्षाकृत उसकी बहन के मोबाइल से, ये मीना के एक दोस्त ने कहा। तो क्या इससे ये निष्कर्ष निकलेगा कि मीना की एक बहन है? तो सही बात है, क्योंकि इसका दोस्त बोल ही रहा है कि मीना का मोबाइल मीना की बहन से बढ़िया है, यानी सचमुच में उस मीना की एक बहन होगी तभी ऐसा कहा जा रहा है, इसलिए निष्कर्ष एक निश्चित रूप से निकलेगा। अब दूसरा, मीना का जो दोस्त है उसकी बहन का बहुत करीबी सहयोगी है। तो उस मीना का तो दोस्त है, लेकिन उसकी बहन का भी करीबी सहयोगी है। ये इस बात की तरफ संकेत कर रहा है कि वो उसकी बहन के मोबाइल के बारे में भी जानकारी रख रहा है, लेकिन हो सकता है कि यह जानकारी उसे मीना से ही प्राप्त हुई हो, या हो सकता है कि उसे यह जानकारी उसके किसी दोस्त ने दिया हो, या हो सकता है कि वो उस मोबाइल को कभी देखा हो। तो ये नहीं कहा जा सकता है कि जो मीना का दोस्त है वो उसकी बहन का भी सहयोगी है। हो सकता है उसका वो सहयोग न करता हो, बस हल्का फुल्की हल्का फुल्का जानकारी हो, तो उसका करीबी सहयोगी तो बिल्कुल ही नहीं कहा सकता, क्योंकि हो सकता है कि बहुत अच्छे संबंध न हो दोनों के बारे में, तो करीबी सहयोगी तो बिल्कुल हम नहीं कह सकते हैं। और हो सकता है कि हो भी, लेकिन ये कथन से बिल्कुल पता नहीं चलता है कि मीना का जो दोस्त है वो उसकी बहन का भी करीबी सहयोगी है या नहीं है। इसलिए इसमें केवल पहला निष्कर्ष सही है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा दो, निष्कर्ष एक पालन करता है। अगला देखते हैं, बयान पढ़े और दी गई जानकारी के आधार पर तर्कसंगत सही निष्कर्ष की पहचान कर। कथन है, एक शिक्षक ने अभिभावक से कहा, क्या कहा अभिभावक से? इस बच्चे को उसके बुरे व्यवहार के लिए काउंसलिंग यानी परामर्श की जरूरत है। यानी कोई बच्चे का व्यवहार बुरा होता है तो टीचर कहता है कि इसकी काउंसलिंग यानी परामर्श इसको लेने की ज़रूरत है किसी परामर्शदाता से या साइकोलॉजिस्ट से। तो ऐसा आप दिमाग में फंडा बना लीजिएगा। उसके बाद अब निष्कर्ष देखिए, निष्कर्ष एक में लिखा व्यवहार संबंधी समस्याओं को ठीक करने के लिए काउंसलिंग तरीकों में से एक काउंसलिंग है। व्यवहार संबंधी समस्याओं को ठीक करने के लिए कई तरीकों में से एक तरीका है काउंसलिंग, ऐसा कहा जा रहा है। तो सही बात है, ऐसा एक तरीका है तभी कहा जा रहा है टीचर के द्वारा कि काउंसलिंग इसको लेने की आवश्यकता है। तो ये एकदम आराम से निकलता है निष्कर्ष एक। अब दूसरा कह रहा है कि व्यवहार को सही करने का एकमात्र तरीका, व्यवहार को सही करने का एकमात्र तरीका काउंसलिंग लेना है। तो याद रखिएगा, जहां पर भी एकमात्र शब्द लग जाए, यानी इतना कठोर शब्द लग जाए कि एकमात्र यही है, हंड्रेड परसेंट, इसके अलावा कुछ भी नहीं, तो ऐसा कठोर शब्द का इस्तेमाल कर दे तो निश्चित रूप से ऐसा निष्कर्ष 99% गलत ही होता है। यानी कि पहला निष्कर्ष सही है और दूसरा निष्कर्ष गलत है, यानी हम कह सकते हैं केवल एक वाला सही होगा। अंतिम प्रश्न देखते हैं। आजकल वस्तुओं की कीमतें बढ़ रही हैं ऐसा कहा जा रहा है। सोच लीजिए कोई भी बोल रहा है कि आजकल वस्तुओं की कीमतें बढ़ रही हैं, तो इससे क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? सभी वस्तुएं दुर्लभ होती जा रही हैं, सभी यहाँ पे कह दिया सभी वस्तुएं दुर्लभ होती जा रही हैं। जो महंग अगर दुर्लभ हो गई हैं, यानी कि न तो कीमतें बढ़ रही हैं, इसमें कह रहा है कीमतें बढ़ रही हैं, वस्तुएं हैं लेकिन कीमतें बढ़ रही हैं, और ये कह रहा है दुर्लभ होती जा रही हैं, यानी कि दिखाई नहीं दे रही हैं, और सभी वस्तुएं कह रहे हैं, तो सीधे सीधे गलत है हर तरफ से। अब दूसरा निष्कर्ष क्या कहता है? पहला तो गलत हो गया, दूसरा बोल रहा है कि लोग वस्तुएं नहीं खा सकते। कैसी वस्तुएं नहीं खा सकते? वस्तुएं तो खा ही सकते, नहीं तो लोग जिएंगे कैसे? ऐसा तो कहा, कहा नहीं जा रहा कि वस्तुएं खा नहीं सकते। कीमतें बढ़ रही हैं, लेकिन हो सकता है कीमतें बढ़ने के बावजूद भी वस्तुएं खाई जा रही हैं। तो ये तो कथन से एकदम संबंधित नहीं है कि सीधे सीधे गलत है दोनों ही निष्कर्ष। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा दो, न तो निष्कर्ष एक न तो दो अनुसरण करता है। तो दोस्तों आज का मेरा यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर अच्छा लगा तो अच्छा लिखिएगा, अगर अच्छा नहीं लगा तो अच्छा नहीं लिखिएगा, डिसलाइक करिएगा। और अगर अच्छा लगा तो लाइक करिएगा और मेरे वीडियो को अन्य अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा। और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी।